हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल bc Centre में। तो आज हम बताने वाले हैं semester 1 का CC 3 health and wellness yoga education sports and fitness का set 2। क्योंकि आप सभी को पता है कि जो भी स्टूडेंट्स का सेट 1 था उसका एग्जाम हो चुका था, जिसका सेट 4 था वो भी एग्जाम हो चुका था। मैंने दोनों वीडियो अपलोड कर दिया है। आज कुछ स्टूडेंट्स का हुआ था सेट 2 और कल होने वाला है सेट 3। तो जिसका जिसका कल एग्जाम है ना उनके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, और जो आज एग्जाम दे करके आया वो भी अपना आंसर मिला सकते हैं कि मैंने सही लिखा है या गलत लिखा है, ठीक है। तो ये है सेट 2, इसका मैं आंसर भी बताने वाला हूँ, ठीक है। और किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया वो आप लोग देखेंगे, ठीक है। और जिस प्रकार से पहले पूछा गया उस प्रकार से बिल्कुल नहीं पूछ रहा, क्वेश्चन का पैटर्न पूछने का तरीका थोड़ा सा चेंज हो गया, ठीक है। पहले क्या होता था, एक एक नंबर वाला 5 को ही पूछता था, लेकिन अभी बढ़ा दिया गया, ठीक है। तो चलो मैं देखता हूँ और इसका आंसर भी मैं आप सभी को बताऊंगा, ठीक है। तो ये 22 से 26 सेशन वालों का है, ठीक है, यानी जिसका आज पेपर हुआ था, ठीक है। चलो तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखा हो गया है, ठीक है। देखो अगर आप लोगों का साफ नहीं दिख रहा, स्पष्ट नहीं दिख रहा, तो आप लोग क्या करो, वीडियो का क्वालिटी थोड़ा सा बढ़ा लो, ठीक है। हालांकि मैं पढ़ करके सुना दूंगा। देखो ये पहला क्वेश्चन है, क्या बोला गया, निम्नलिखित में से किन्हीं में से 5 प्रश्नों के, अ, लघु उत्तर दीजिए। मतलब ये एक एक नंबर का है, कितना नंबर का है, एक एक नंबर का। और कोई आपको 5 ही आंसर देना है, कोई आपको 5 ही आंसर देना है, ठीक है। लेकिन इसमें पूछा गया कितना, इसमें टोटल जो आपका क्वेश्चन पूछा गया है वो 8 को पूछा गया, ठीक है, जिसमें से आपको कोई 5 का ही जवाब देना है, ठीक है, कोई 5 का ही जवाब देना है, ठीक है ना। तो चलो हम एक एक करके बताते हैं। पहला में है स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाला कारक, कि स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा। ध्यान रहे कि एक नंबर का ज़्यादा लंबा नहीं लिखना, ठीक है। तो देखो स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाला कारण कौन कौन सा है, सो ठीक है। पहला पर्यावरणीय है, दूसरा है व्यवहारिक, तीसरा है गरीबी और चौथा है मौसम के प्रति असावधानियाँ। तो यहाँ पे 4 को मैंने बताया, चारों में से आपको कोई भी एक लिखना है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा आप 2 लिख सकते हैं, इससे ज़्यादा लिखना ज़्यादा मार्क्स नहीं मिलने वाला आपको, ठीक है। फिर से सुन लो, एक आंसर पर्यावरणीय, ठीक है। तो पहला पर्यावरणीय, दूसरा व्यवहारिक और तीसरा गरीबी और चौथा है मौसम के प्रति असावधानियाँ। तो अभी चारों में सब जो आप, आपको आसान लग रहा है वो आपको 2 को कम से कम लिख देना है, ठीक है। चलो उसके बाद देखते हैं कि बी नंबर में, बी नंबर का आंसर क्या होना चाहिए। तो बी नंबर में मानव स्वास्थ्य पर शराब के प्रभाव, कि मानव के स्वास्थ्य पर शराब का क्या प्रभाव हो सकता है। तो देखो शराब से आकृत बीमारी होता है, आकृत जो हमारे शरीर के अंदर आकृत है ना, आकृत, उसका बीमारी हो सकता है। अगर ये नहीं लिखना तो लिखो हृदय का रोग हो सकता है, हृदय से संबंधित रोग हो सकता है, या तो कैंसर हो सकता है। मैंने 3 बताया, आकृत का रोग, हृदय का रोग और कैंसर का रोग, ये 3 हो सकते हैं, ठीक है। 3 में से आपको कोई 2 लिखना है। सी खाद्य पिरामिड क्या है, तो देखो ये खाद्य पिरामिड या तो फूड पिरामिड, मैंने आज आ, कल ही मैंने वीडियो इसका अपलोड किया था, ठीक है। तो यूट्यूब पे है, जा करके देख लो, ठीक है। एक छोटा सा लाइन में आपको जवाब देना है। तो जो खाद्य पिरामिड यानी कि फूड पिरामिड में उसको जो हम अर्थ बताए तो वही आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक है।
डी नंबर देखो, संतुलित आहार के स्रोत। संतुलित आहार का क्या क्या स्रोत है? तो संतुलित आहार का जो स्रोत है हम आपको तीन तीन आंसर बता रहे हैं सभी का। दाल हो गया, आलू हो गया और केला, ये तीन संतुलित आहार का स्रोत है। तो आपको कोई दो लिख देना है, ठीक है, दाल, आलू, केला, ठीक है। अब चलते हैं ई नंबर में। तो ई नंबर में क्या बोल रहा है देखते हैं। ई नंबर में बोल रहा है कि मानसिक स्वास्थ्य से आप क्या समझते हैं, मानसिक स्वास्थ्य से आप क्या समझते हैं? तो देखो, मानसिक स्वास्थ्य से व्यक्ति के सोचने, समझने, महसूस करने और कार्य करने की क्षमता से क्षमता प्रभावित होती है। मतलब मानसिक स्वास्थ्य से क्या होता है, व्यक्ति का सोचने की, समझने की, महसूस करने की और कार्य करने की क्षमता प्रभावित होती है, ठीक है। इसी को बोलते हैं मानसिक स्वास्थ्य। अगर हमारा मानसिक स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तो हमारा काम भी अच्छा होगा, अच्छा सोचेंगे भी, है ना, और अच्छा समझेंगे भी, अच्छा महसूस करेंगे। चलो एफ नंबर में देखते हैं। एफ नंबर में क्या हो रहा है, श्वसन के लाभ क्या है? तो देखो श्वसन के लाभ क्या है, तो श्वसन करने से क्या होता है, मन में शांति आती है, दिल की बीमारी खत्म होती है। तो दो इसका लिख देना, मन में शांति और दिल की बीमारी खत्म। जी में देखो शारीरिक शिक्षा का अर्थ, शारीरिक शिक्षा का अर्थ क्या है? देखो शारीरिक शिक्षा का अर्थ, ठीक है, तो शारीरिक शिक्षा का अर्थ भी मैंने इसका वीडियो बना दिया, जाकर के देख लो, यूट्यूब पर डायरेक्टली सर्च करो शारीरिक शिक्षा का अर्थ, ठीक है, आ जाएगा। उसके बाद एच नंबर में ध्यान रहे, आंसर ज़्यादा लंबा नहीं लिखना, एक नंबर का है। एच नंबर है शारीरिक पुष्टि का आशय क्या है, शारीरिक पुष्टि का आशय क्या है, तो इसके बारे में मैंने बता दिया, जाकर के देख लो, ठीक है, शारीरिक पुष्टि का आशय क्या है। अब इसमें से देखो कुछ आपको मिल जाएगा जो मैंने ऑलरेडी वीडियो करा दिया, उसमें सर मैंने एक वीडियो कराया जिसमें से मैंने बताया कि एक नंबर और पाँच नंबर वाला में पूछा जाएगा, तो वहाँ पे मैंने करवा दिया है, तो वहाँ पे भी जाकर के देख लेना, ठीक है। इसके पहले मैंने बहुत सारे वीडियो बना दिए, अगर आप नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, जाकर के देख लेना। वो उस वीडियो आप देखेंगे ना तो आपके लिए बहुत ही फायदा होगा, बहुत ही फायदा, उससे एक भी बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। और आज जो एग्जाम दे करके आए उनका भी बाहर नहीं गया, और दो एग्जाम जो पहले दिए थे उनका भी बाहर नहीं गया है, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे पाँच पाँच नंबर ला, मानव स्वास्थ्य पर शराब और तंबाकू के प्रतिकूल प्रभावों को संक्षेप में समझाइए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, जंक फूड के हानिकारक प्रभाव क्या है। तीसरा है कपालभाति के क्या लाभ हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो फुटबॉल खेल के नियम और मैदानों के स्वरूप को लिखें। देख रहे हैं आप पैटर्न थोड़ा सा चेंज कर रहा है, आपको पहला क्वेश्चन में दो ऑप्शन दिया गया, ठीक है। फिर आ, उसके बाद अगर नेक्स्ट क्वेश्चन में बात किया जाए तीसरा वाला में भी देखो दो ऑप्शन दिया जाए, कपालभाति के, के, के क्या लाभ है ये आप लिख सकते हैं, या तो फिर इसके जगह में फुटबॉल खेल के नियम और मैदानों के स्वरूपों को लिख सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं निम्नलिखित में से किन्हीं चार प्रश्नों का उत्तर देना, आपको कोई चार प्रश्न ही उत्तर देना है, जिसमें से चौथा नंबर देख सकते हैं, झारखंड और भारत में स्वास्थ्य की स्थिति का varnan Karen, अच्छे और खराब स्वास्थ्य को क्या मा मापदंड है। ये क्वेश्चन बहुत सारे कमेंट में कर रहे थे स्टूडेंट लोग कि बता दीजिए, तो हमने उसको बोला भी था कि हाँ ये आएगा, मैं मानता हूँ, लेकिन क्या आपको ऐसा थोड़ी ना कि चार ही क्वेश्चन देगा और चार में से चार ही लिखना है आपको, और भी सारा देगा तो वो सब पढ़ लो, इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। और देखो बाकी सारा तो तीन मेरा बताया गया मिल ही गया।
किन्हीं तीन संक्रामक रोगों का विवरण और उनके कारण और रोकथाम के साथ दीजिए, इसका मैंने बता दिया है। छठा, संतुलित आहार क्या है, संतुलित आहार के घटक, स्रोत और महत्व क्या, क्या ये भी मैंने बता दिया। जंक फूड के हानिकारक प्रभाव क्या है, जंक फूड का हानिकारक प्रभाव क्या है। आठवां नंबर, योग का अर्थ, परिभाषा और विस्तृत व्याख्या के लिए मैंने बता दिया। नाइन नंबर, आधुनिक समय में योग का क्या महत्व है। टेन नंबर है, शारीरिक पुष्टि तथा शारीरिक स्वास्थ्य को प्रभावित करे, परिभाषित करें, इसके विभिन्न अवयव का विवेचना करें, ये भी मैंने बता दिया है। इलेवन नंबर, शारीरिक शिक्षा के इतिहास और सिद्धांत का विवेचना करें, ये, ये वाला क्वेश्चन मैंने शायद नहीं, शारीरिक शिक्षा वाला मैंने बता दिया, ठीक है। चलो, तो मैंने बहुत सारा क्वेश्चन बता दिया, अगर नहीं देखे तो जाकर के डिस्क्रिप्शन में लिंक देख लो। बाकी आपको अगर कोई टॉपिक्स पर अभी भी कोई डाउट है कि नहीं इस पर करवा दीजिए तो आप लोग कमेंट करो, अभी रात भर में मैं हो सकता है करवा दूँ, ठीक है दोस्तों। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।